सियासत में टाइमिंग बहुत अहम मानी जाती है। मौके की नजाकत को देखते हुए दाव चलने का हुनर जरूरी है। मोदी सरकार के दूसरे शपथ ग्रहण के तीन दिन बाद बिहार में नीतीश मंत्रिमंडल का विस्तार किया गया। आठ नए मंत्रियों को शामिल किया गया। जेडीयू कोटे से आठ मंत्री बनाए गए। श्याम रजक, नीरज कुमार, बीमा भारती, अशोक चौधरी, नरेंद्र नारायण यादव, संजय झा, रामसेवक सिंह कुशवाहा और लक्ष्मीश्वर राय ने पद और गोपनीयता की शपथ ली।
Bihar की जनता के प्रति प्रतिबद्ध हम लोग हैं और Nitish Kumar जी के जो कार्यक्रम है, चुनौतियां हैं, उसको आम जन तक पहुंचाना यही हमारा लक्ष्य है।
नीतीश सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में बीजेपी को एक भी सीट नहीं मिली। हालांकि Patna राजभवन में हुए शपथ ग्रहण समारोह में डिप्टी सीएम सुशील मोदी समेत बीजेपी के सभी बड़े नेता शामिल हुए, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार की टाइमिंग को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। सवाल ये है कि क्या जिस तरह सीटों पर बात नहीं बनने पर आखिरी वक्त पर जेडीयू ने मोदी मंत्रिमंडल में शामिल होने से इनकार कर दिया था, बीजेपी को अपने मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल न करके क्या Nitish Kumar भी कोई संदेश देना चाहते हैं? कयासों, अटकलों और सवालों के बीच जेडीयू, बीजेपी समेत एनडीए के सभी नेता ऑल is well की बात कह रहे हैं।
हाउस का सेशन आज शुरू होने वाला है, इसलिए इसको इधर ही कर दिया गया ताकि एक एक लोग जो नए लोग हैं या पुराने लोग जो फिर से ग्रहण कर रहे हैं पदभार, तो सब अपने विभाग को देख लेंगे।
कहा कि हम सीमेंटिंग फोर्स हैं और हम एनडीए को, जो एनडीए हमारा है इंटैक्ट है और इंटैक्ट रहेगा। आज भी हम कहते हैं कि एनडीए हमारा है, एनडीए इंटैक्ट क्या कहते हैं कि है और एनडीए इंटैक्ट क्या कहते हैं कि रहेगा।
आपको बता दें कि सीएम Nitish Kumar ने मोदी सरकार में महज सांकेतिक भागीदारी को पूरा करने के लिए शामिल होने से मना कर दिया था। तभी से नीतीश के नाराज होने की बात कही जा रही है, लेकिन नीतीश एनडीए के साथ होने और नाराजगी की बात से इनकार कर रहे हैं।
एनडीए के घटक दलों को एक एक सीट जिसका नाम दिया वो दे रहे हैं और आपको भी एक का देना है।
नीतीश सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में जातीय समीकरणों का भी पूरा ध्यान रखा गया है। आठ नए मंत्रियों में से दो दलित समाज से, दो दो अति पिछड़ी और पिछड़ी जातियों से हैं, जबकि दो मंत्री ऊंची जाति के कोटे से बनाए गए हैं। बहरहाल जेडीयू के 21 मंत्रियों का कोटा अब पूरा हो गया है, जबकि बीजेपी के कोटे के दो मंत्रियों की जगह अभी खाली है। बीजेपी, जेडीयू सब कुछ ठीक होने का दावा कर रही हैं, लेकिन सियासत में बिना बोले भी इशारों की जुबां भी बहुत कुछ बयां कर देती है। Patna से नवेन्दु सिन्हा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, स्वराज एक्सप्रेस।